हेलो दोस्तों, एक लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में बात करेंगे LIC ADO के बारे में। तो पहले आप देख लीजिए आराम से, पूरी डिटेल देख लीजिए आराम से, ठीक। अब आपने पूरा डिटेल देख लिया होगा। इसमें मैं पहले कटाप की बात करूंगा, कितनी कितनी वैकेंसीज आई थी प्रीवियस ईयर में। उसके बाद मैं बताऊंगा कि आपका जो अब आई है 2023 में, इसमें किस तरीके से चयन प्रक्रिया है। डिफरेंट डिफरेंट पोस्टों के लिए जो है डिफरेंट डिफरेंट वो है क्राइटेरिया रखा गया है एग्जाम शेड्यूल। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रीवियस ईयर के बारे में कि क्या था। तो LIC ADO जो मुझे थोड़ा सा जो भी इंफॉर्मेशन मिला है वो 2013 का मैंने सबसे पहले बताया, ऑनलाइन टेस्ट और इंटरव्यू। जब 2013 में हुआ था ये एग्ज़ाम तो उसमें था ऑनलाइन एग्ज़ाम होता था और इंटरव्यू। तो सबसे पहले LIC ADO 2013 cutoff marks और टोटल जो पोस्टें थी 5201 पोस्टें, ठीक। तो general category, general OBC ST की बात करते हैं तो जनरल की थी ये 60 नंबर रिटन टेस्ट की गई थी और इंटरव्यू मिला के रिटन इंटरव्यू का था 75 जो नंबर था और टोटल जो थी 135 मार्क्स। OBC की बात की जाए तो 47 नंबर रिटन टेस्ट में था, इंटरव्यू मिला 66 और टोटल 113 पे फाइनल था। SC की बात की जाए तो 52 नंबर था रिटन में और 63 इंटरव्यू का था, टोटल कितना 115। और ST के लिए 40 नंबर था रिटन टेस्ट में और 45 नंबर का इंटरव्यू और टोटल कितना 85। ये था 2013 का सीन। 2015 में क्या था? 2015 में जो वैकेंसी थी 5066 पोस्टें थी। कैटेगरी और देखिए सबको डिवाइड किया, कैटेगरी, रिटन टेस्ट और इंटरव्यू और फाइनल कट ऑफ। तो जनरल की बात की जाए तो जनरल की 60 नंबर गई थी सिर्फ रिटर्न में और इंटरव्यू में मिले थे 75, टोटल 135 फाइनल कट ऑफ का। OBC की बात की जाए तो 52 नंबर था जनरल, मतलब OBC written test में और इंटरव्यू में था आपका 66 नंबर, टोटल 128। ये है फाइनल कट ऑफ की। SC की बात की जाए तो 47 नंबर था रिटन टेस्ट में और इंटरव्यू में था 63 और फाइनल कट ऑफ थी 115। और ST की बात की जाए तो 40 नंबर था और इंटरव्यू में 45 और टोटल की थी 85। अब बात कर लेते हैं कि ADO 2019 में, इसमें तो इंटरव्यू ख़त्म, तो 2019 में जनरल की थी, जनरल मतलब वही मार्क्स, तो जनरल की 53 से 58 के बीच में गई थी, OBC की थी 46 से 52 के बीच में और SC की 41 से 45 के बीच में और ST की 40 से नीचे गई थी। ये था 2019 की। अब बात कर लेते हैं 2023 के बारे में। तो 2023 का जो फॉर्म भरा जा रहा है ऑनलाइन 21 तारीख से भरा जा रहा है, लास्ट डेट है 10 फरवरी आपका लास्ट डेट है। और प्री एग्ज़ाम जो होगा 12/3/2023 यानी कि मार्च में होगा pre exam. Phase second exam का 8-4 मार्च अप्रैल में हो जाएगा, 8 तारीख को, क्लियर। और जो इसमें फ़ीस रखी गई है जनरल, OBC और EWS की 750 रुपया है, SC ST की 100 रुपया और एज जो है मिनिमम 21 होना चाहिए, मैक्सिमम कितना 30 साल होना चाहिए।
अच्छा, Eligibility क्या है, क्या मिनिमम क्वालिफिकेशन, अगर आप ये फॉर्म भर रहे हैं तो कितना मिनिमम क्वालिफिकेशन होना चाहिए? तो bachelor degree in any stream, किसी भी मतलब यूनिवर्सिटी ऑफ इंडिया, तो बैचलर डिग्री होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं फेज़ वन में। फेज़ वन में क्या क्या आएगा आपका? तो फेज़ वन ऑब्जेक्टिव टेस्ट है, name test, question mark, question है, मार्क्स कितना मिलेगा, टाइमिंग कितनी जाएगी। तो बात करते हैं रीजनिंग की। रीजनिंग में 35 क्वेश्चन, मार्क्स है 35 और टाइम कितना स्लॉट दिया है 20 मिनट का। मैथ्स की बात की जाए तो 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स का और 20 मिनट टाइम दिया गया है। इंग्लिश में 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स का और टाइमिंग कितनी दी गई है, 20 मिनट दी गई है आपका। 100 क्वेश्चन 70 मार्क्स। इंग्लिश होता है क्वालिफाइंग नेचर होता है और टोटल आपको टाइमिंग कितनी दी गई है, 1 घंटे की। ठीक, आपको दिख रहा है आराम से। अब बात कर लेते हैं फेज सेकंड की, मेन एग्जाम की। क्लियर है आपको? अगर नहीं दिख रहा होगा तो मैं जो बोल रहा हूँ वो आपको सुनाई जरूर पड़ रहा होगा। तो मेन एग्जाम की, तो रीजनिंग की बात की जाए तो 50 क्वेश्चन और 50 मार्क्स का, क्लियर। और रीजनिंग एंड मैथ्स का, सॉरी रीजनिंग और मैथ्स का 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स का, और GK and English language 50 question 50 marks का, क्लियर। इंश्योरेंस जो रहेगा आपका थर्ड, तो वो 60 क्वेश्चन 60 मार्क्स का, टोटल 160 क्वेश्चन 160 मार्क्स और टाइमिंग कितनी दी गई है आपको, 120 मिनट दिया गया। ठीक, ये हो गया आपका मतलब मेन एग्जाम का। अब इसी में डिफरेंट डिफरेंट वो डिपार्टमेंट है तो अलग अलग चीज़ें दी गई हैं। ठीक, अगर आप ऑनलाइन LIC agent के लिए अप्लाई करते हैं तो LIC employ category, तो रीजनिंग और मैथ्स मिला के 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स का, GK और इंग्लिश मिला के 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स का, इंश्योरेंस एंड मार्केटिंग मिला के 60 क्वेश्चन 120 मार्क्स का, टोटल 100 क्वेश्चन 160 मार्क्स का, टाइमिंग स्लॉट दी गई 120 मिनट। ठीक, जो LIC agent और एम्प्लॉय है उनको थोड़ा बहुत फ़ायदा है इसमें, क्लियर। अच्छा, अब LIC employ category क्या है, तो LIC employ category में रीजनिंग और मैथ मिला के 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स का है, GK और इंग्लिश मिला के 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स का, और इंश्योरेंस एंड मार्केटिंग मिलाकर 60 क्वेश्चन 120 मार्क्स का। टोटल टाइमिंग 100 क्वेश्चन की है और टाइमिंग जो दी गई है वो मतलब मार्क्स है 160 मार्क्स और टाइमिंग है 120 मिनट, क्लियर। तो ये आपने देख लिया आराम से पूरा। अब बात करते हैं तैयारी कैसी की जाए, कैसे होगा सिलेक्शन। देखिए, सबसे अच्छी बात ये है कि अच्छी बात क्या है, अगर आप ऑनलाइन ST ले लेते हैं तो आप ही के लिए अच्छा है, क्लियर आपका, क्योंकि बेसिक आपका अच्छा है, कुछ भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप ऑनलाइन ST नहीं दे रहे हैं एग्ज़ाम की कोई भी, तो वहाँ पे आपको कहीं ना कहीं दिक्कत है। तो सबसे अच्छा पैटर्न क्या होता है, प्रीवियस ईयर का मैंने दिखा दिया, प्रीवियस ईयर का पेपर आप देख लीजिएगा, ऑनलाइन ST वही ज्वाइन कर लीजिएगा जो पॉपुलर हो। मैं किसी ST किसी मतलब ऑनलाइन ST का वो प्रमोशन नहीं करूँगा कि आप ये कर लीजिए, आप बहुत अच्छे वेल नोन हैं। दूसरा तरीका, पहला तरीका ये कि आपको मालूम हो जाना चाहिए। दूसरा ये कि किसी भी सीनियर से कंसल्ट करके जो तैयारी कर रहा है बैंक की, क्लियर, बैंक की कर रहा हो, SSC की नहीं, बैंक की कर रहा हो, ठीक, और या LIC में हुआ हो रिसेंटली 2019 वाले में, क्लियर है, 2019 वाले में अगर हुआ हो तो उन भाई से बात करके कि कैसे तैयारी करनी चाहिए वैसे आप कर सकते हो, ठीक। दूसरा तरीका क्या है कि आप YouTube पे बहुत सारे वीडियोस देख लीजिए। देखिए हमारा काम क्या है कि हम आपको अच्छे से अच्छा सजेशन दे सकते हैं, एक रिव्यू बता सकते हैं कि इस तरीके से आप तैयारी करिए। डिपेंड आप पे है आप कितना सीरियस हो। आप ऑनलाइन ST खरीद लो, ऑनलाइन कोर्सेज खरीद लो, लेकिन अगर आप पढ़ोगे नहीं तो आपका समस्या, क्लियर। तो आपको करना क्या है कि ऑनलाइन ST कोई भी परचेज़ कर लीजिए और पर डे एक तो लगाइए, जब नज़दीक आ जाए एग्ज़ाम तो दो कर लीजिएगा। जो भी ST आप लगाएं उसको एनालिसिस सही से करिए, किस सेक्टर में आपका मार्क्स कम हो रहा है, क्लियर, किस में कम हुआ जा रहा है, तो उस सेक्टर को सही से सही पढ़ लीजिए। और जीके पे खासकर फोकस रखिएगा, जीके करंट अफेयर्स और स्टैटिक जीके पे, अगर ये पकड़ में आ गया तो आपका हो जाएगा, क्लियर है। रीजनिंग के लिए देखिए बैंक की रीजनिंग ईजी नहीं होती, प्रीवियस ईयर के सेट पेपर आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। थोड़ा सीरियस हो जाएंगे तो अच्छी पोस्टें हैं, ठीक है। 9000 समथिंग कितना है, 9394 पोस्टें हैं, तो अच्छा खासा है। बस आपको सीरियस होना पड़ेगा इस पर। तो आपको ST लगानी है। दूसरा आपको एकदम टाइम देना अपने आपको 6-7 घंटा इसी के लिए। अगर आप ये फॉर्म भर रहे हैं बिल्कुल सीरियस हो गए तो इस तरीके से आप तैयारी कर सकते हैं। बाकी मैंने प्रीवियस ईयर के कटाफ बता दिए, कितनी वैकेंसी है ये बता दिया, कितने कितने फेस के हैं वो बता दिया, क्लियर। तो इससे रिलेटेड कोई डाउट होगा तो वो भी पूछ सकते हैं। कोई भी चीज़ आपको पूछना, कौन सी ST लेना, तो वो अगर पर्सनल पूछेंगे तो मैं सब बता दूंगा आपको मैसेज करके। बाकी आप पे डिपेंड है कि आप तैयारी कैसे करते हो, ठीक दोस्तों। तो इससे रिलेटेड कोई डाउट होगा तो आप मेरे से पूछ सकते हैं।